Hello Traders, आज हमने किसी भी तरह का कोई ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं किया बिकॉज हमारे पास एच डी एफ सी बैंक था, इसके अंदर हमें शॉर्ट सेलिंग करनी थी, बट किसी भी तरह की कोई कंफर्मेशन नहीं होने की वजह से आज कोई भी हमने ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं किया। मेरी ऑर्डर बुक भी आज बिल्कुल खाली है और पोजीशन बुक में एक भी रुपये का प्रॉफिट नहीं है। प्रॉफिट इन द सेंस कि हमें इसके अंदर करनी थी सेलिंग, बट देखिए मार्केट इस एक पॉइंट पर ओपनिंग दे देने के बाद में हाई इसने यहाँ पर लगाया और 1.19% नीचे की तरफ गिर गई। बाद में पूरे दिन इसने फिर हमें सेलिंग का मौका नहीं दिया और मार्केट एक तरह से साइड भी रही। इसके अलावा फिर कोई दूसरा स्टॉक ना है तो हमें देखने का मन हुआ, नहीं ट्रेड करने का मन हुआ, तो ऑफ आज किसी तरह का कोई ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं किया। देखिए तीन, अ, चार स्टॉक्स टोटल हम आज के दिन आपको देंगे। इन चार के चार स्टॉक्स के अंदर जिस तरह का व्यू हम बताएंगे उस तरह से मार्केट को आप कल देख सकते हो। ये मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है, बाकी स्टॉक्स एंड लेवल्स हैं, इसके ऊपर आप खुद भी अपनी एनालिसिस करोगे और एनालिसिस करने के बाद में ही कोई अगला आप स्टेप उठाओगे। सबसे पहले जो स्टॉक हमारे पास हैवेल्स का है, हैवेल्स के अंदर आप शॉर्ट सेलिंग करते हुए चलोगे। प्राइस अगेन देखिए फिर से हम बोलेंगे कि हमारे पास सबसे ज़रूरी चीज़ है हमारा लेवल। जैसे ही प्राइस हमारा हमारे लेवल पर पहुंच रहा है, इसके अंदर देखिए वॉल्यूम्स जनरेट कर रही है मार्केट। यहाँ पर देखिए जैसे ही प्राइस हमारा हमारे लेवल के पास में पहुंच रहा है, इसके अंदर देखिए वॉल्यूम्स आ रही हैं। यहाँ पर भी जितनी भी एक्टिविटी हम लोग करेंगे हैवेल्स के अंदर, जितने भी स्टॉक्स हम आगे देंगे आपको हमारे लेवल के पास में होना चाहिए। आपको शॉर्ट सेलिंग करते हुए यहाँ से चलना है। प्राइस देखिए हमारा अगेन मेरे लेवल के पास में, इसके अंदर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हुए, volume को कर देते हैं ऑफ। सेलिंग करते हुए चलनी है। हमारा जो एरिया होगा शॉर्ट सेलिंग का वो होगा 1135.80, 1136.40 के पास का। ऐसा नहीं है कि प्राइस यहाँ पर गिरा और यहीं से आप शॉर्ट कर दो, वो रिट्रेस होने के लिए ऊपर जाएगा, आपका एसएल ले लेगा और फिर वो नीचे की तरफ में भी अगर इसको गिरना है तो गिर जाएगा। तो इसीलिए जितनी भी एक्टिविटी आप लोगों को करनी है ना, अपने लेवल के पास में ही आकर के ट्रेड कीजिएगा और अपने लेवल के पास में ही किसी भी तरह की कोई पोजीशन आप लोग यहाँ पर क्रिएट कीजिएगा। स्टॉप लॉस को मेंटेन करिएगा अपना, अगर हो सके स्टॉप लॉस ज़्यादा से ज़्यादातर जो सेफ रहता है हमारे लेवल के ऊपर अपना स्टॉप लॉस सेफ रहेगा वाले लेवल के ऊपर। अच्छे सेटअप बनने का वेट कीजिएगा और प्राइस जब नीचे की तरफ गिरने लग जाए और आपको सेलिंग का एक अच्छा मौका दे, अच्छी कंफर्मेशन दे, तभी शॉर्ट सेलिंग कीजिएगा। शॉर्ट सेलिंग करने के कई सारे सिग्नल्स होते हैं, लाइक बहुत बार हम अपने आपसे बताया है कि बेरिश फॉर्मेशंस को देखते हुए उसके डाउन साइड की तरफ जब प्राइस क्लोज कर दे हमारे लेवल के पास में, तब यहाँ पर आप ट्रेड एग्जीक्यूट करोगे। वन इशू टू का मिनिमम आप टारगेट यहाँ पर लेकर के चलोगे। हैवेल्स। दूसरा स्टॉक है हमारे पास अडानी पोर्ट का। अडानी पोर्ट के अंदर हम लोग बाइंग करते हुए चलेंगे। प्राइस जैसे ही हमारा हमारे इस लेवल के ऊपर बाइंग के कंफर्मेशन देगा 684.40 और 683.85 इस वाले लेवल के ऊपर जाकर के जैसे ही मार्केट अपनी क्लोजिंग देगी, एक कंफर्मेशन के बाद में यहाँ पर एक बुलिश फॉर्मेशन के ऊपर जब मार्केट जाकर के यहाँ पर क्लोजिंग देगी, आप यहाँ पर बाइंग करते हुए चलोगे अडानी पोर्ट्स के अंदर। और मिनिमम जो यहाँ पर आपको रिस्क एंड रिवॉर्ड रेशियो रखना है वो वन इशू टू का आप रिस्क एंड रिवॉर्ड रेशियो लेकर के चलोगे। और इसके अलावा भी जितने स्टॉक्स होंगे लाइव मार्केट में हम अपने पब्लिक TELEGRAM CHANNEL पर शेयर करेंगे। अगर आप लोग ने ज्वाइन नहीं किया वो चैनल तो आप TELEGRAM CHANNEL अपने ज्वाइन कर सकते हो। लाइव मार्केट में भी कुछ स्टॉक्स है, निफ्टी के जो लेवल्स होते हैं वो वहाँ पर हम शेयर कर देते हैं, तो आप चैनल ज्वाइन कर सकते हो। जो थर्ड स्टॉक है हमारा नायका है। नायका के अंदर हम लोग शॉर्ट सेलिंग करते हुए चलेंगे। इसके अंदर जो लेवल हमारा होगा one three seven eight point five zero, one three double seven point one three double seven. इसके नीचे हम लोगों को शॉर्ट सेलिंग करनी है। अगर ये स्टॉक बाई हो रहा है होने दीजिए, मतलब नहीं हमको इससे। हम नायका के अंदर सिर्फ शॉर्ट सेलिंग का ही अपना व्यू लेकर के चल रहे हैं। एंड कल के दिन अगर प्राइस हमारा वन थ्री डबल सेवन और one three seven eight point five zero के नीचे एक फॉर्मेशन बनाता है, लाइक सेलिंग की कंफर्मेशन अगर देता है तो इस स्टॉक के अंदर हम लोग शॉर्ट सेलिंग करेंगे और मिनिमम जो टारगेट इसके अंदर रहेगा सेम वही वन इशू टू का हमारा टारगेट रहेगा। नायका के अंदर शॉर्ट सेलिंग करते हुए चलेंगे। एंड अब आता है हमारे पास टीसीएस। टीसीएस के अंदर भी हमें शॉर्ट सेलिंग ही करनी। देखिए तीन स्टॉक हैं, तीन के अंदर हम लोग शॉर्ट सेलिंग करेंगे। अडानी पोर्ट्स जो है उसके अंदर हमें सिर्फ बाइंग करते हुए चलना है। और टीसीएस के अंदर देखिए हमारा जो लेवल है three two four one point eight five और three two four two point four zero का लेवल है। प्राइस ने देखिए लास्ट मोमेंटम में हमारे लेवल को ब्रेकआउट कर देने के बाद में एक अच्छा खासा यहाँ पर volume का फॉर्मेशन दिखाई, volume जनरेट किया, अच्छी खासी volume आई है। अब प्राइस अगेन इसके अंदर जो एक्टिविटी हमें करनी है हमारे लेवल के पास में, ऐसा नहीं कि प्राइस यहाँ पर ट्रेड कर रहा है या यहाँ पर ट्रेड कर रहा है, आप लोग यहाँ से शॉर्ट मारो, फिर से प्राइस के अंदर जो रिट्रेसमेंट करने की जो जगह होगी वो यहाँ तक रिट्रेस कर सकता है। और अगर यहाँ तक रिट्रेस करने के लिए गया तो स्टॉप लॉस हिट, और स्टॉप लॉस हिट होने के बाद फिर से प्राइस के अंदर मूवमेंट डाउन साइड की तरफ हो सकता है अगर स्टॉक को गिरना है तो, और अगर इसको ऊपर की तरफ जाना है तो सेम लेवल से ही ऊपर की तरफ भी जा सकता है। ऐसा नहीं कि जब हम बोल रहे हैं शॉर्ट सेलिंग करना तो ये स्टॉक बाई होगा नहीं, हो सकता है ये बाई भी हो सकता है, लेकिन हम जो इसके अंदर अपना व्यू लेकर के चलें, शॉर्ट सेलिंग का व्यू लेकर के चलें, अगर स्टॉक ऊपर की तरफ जाना है तो हमारे इन्हीं लेवल से ही ऊपर की तरफ भी जा सकता है, लेकिन बाइंग हम नहीं देखेंगे, सिर्फ सेलिंग करनी है। चार स्टॉक हैं, चार स्टॉक के अंदर जो आपके व्यू हैं वो हमने क्लियर कर दिए हैं। टीसीएस के अंदर भी हमारे लेवल के पास में आपको कंफर्मेशन लेने शॉर्ट सेलिंग के, स्टॉप लॉस लगाओगे आप अपने स्विंग हाई के ऊपर और वन रेशियो टू का मिनिमम टारगेट लेकर के आप यहाँ से चलोगे। पूरी तरह से मनी मैनेजमेंट कीजिएगा, रिस्क को मैनेज करते हुए आगे की तरफ बढ़िएगा। तो चार स्टॉक है, चार स्टॉक के अंदर चारों का हमने व्यू बता दिया है। जो स्टॉक आपके व्यू के अकॉर्डिंग बिहेव करेगा उसी स्टॉक के अंदर आपको काम करना है, अदरवाइज जिस स्टॉक को जहां जाना है जाने दीजिए। तो कुल मिलाकर के ये अपनी ओवरऑल एनालिसिस है आज की। सो कोई ट्रेड एग्जीक्यूट है नहीं एंड चार स्टॉक हैं, और कोशिश करेंगे हम कि आपको कुछ ना कुछ स्टॉक्स रोज के रोज हम प्रोवाइड करें, जिससे कि अगले दिन के लिए आप उसके अंदर अपना व्यू लेकर के चलो। तो ये चार स्टॉक्स हैं, TCS, Nykaa, Adani port and Havells. Thanks and अब हम लोग मिलते हैं अपने कल के trading सेशन में। टेलीग्राम पर भी मॉर्निंग में कुछ स्टॉक्स हम शेयर करेंगे। So thanks and we will meet again.